corruption एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है हमारे समाज का पूर् defenses का हमारे समाज OFF हमारे देश में नी यह लग्या आपको मिलेगा किसी ना किसी फॉर्म में corruption कभी किसी और किसी अभरी के मीड देश इस न कर्उब्र सेवरल सेवरल फॉर्म लेकिन इसको रॉपना बहुत जरूरी है अब अगर कोई सोचेगी हमारे देश से रात और रात करप्शन खतम हो जा तो ये तो बहुत मुश्किल है, एक दम डीप रूटेड है, हाँ लेकिन कदम कदम ले करके इसको खतम एक दिन जरूर किया जा सकता है, और इसका एक बहुत अच्छा जरिया है, डिजिटलाइजिश पहली बार नहीं लिया है, क्या है आदेश इसके बारे में हम पूरी बात करेंगे, मैं सुश्मिताफर पार्टी आप सभी की जिये मिंटोर आपका बहुत सफागत करती हूं आज के इस सेशन में, तो आज हम पढ़ने वाले हैं, यूपी सरकार ने अभी क्या निर्ने लिया इन्होंने का है, कि जो यूपी गवर्नमेंट इंपलॉईज हैं, यह डिकलिया करें इनकी जो भी मूवेबल और इम्मूवेबल असेट्स हैं इसके बारे में, और ऐसा इन्हें 31 अगस तक करना है, तो यूपी गवर्नमेंट के जितने भी इंपलॉईज हैं, जो भी उनके इन्हें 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 असेट्स थे आप अगस्त महीने की जाएगी, यह बड़ा स्टेप है, तो जैसे आप देख सकते हो उत्तरप्रदेश तरकार ने बताया है, कि लगबक 13 लाग यह उसे जादा से इंपलॉईज हैं, जो अपनी सालरी लूज कर सकते हैं, अगर उन्ह अपने अपने अमुवेबल और इंपोवेबल असेट्स को डिखले नहीं किया इस पोर्टल पर जाकर, तो इर अचांसें कि वहून की सालरी नहीं आएगी अगर उन्हें नोन कंप्लाइज किया, जो इनिशेव डेड्लाइन थी वह पहले कुछ और रख रख गई थी, पहले UP Government Employees के सिर्फ 26 प्रतिशत ऐसे Employees जिन्होंने Declare किये हैं अपने Movable और Immovable Assets को Portal पर जाकर तो ये भी एक बड़ी बात है तो फिलहाल में जो UP Government है यहां पर Employees है 17,88,429 लेकिन इसमें से सिर्फ 26 प्रतिशत ही ऐसे हैं जिन्होंने अपनी प्रॉपर्टी के बारे में कोई भी बात बताई है यह Declare किया है 13,00,000 से जादा अब भी ऐसे लोग हैं जिन्होंने कोई भी detailing अब तक नहीं दी है तो deadline को extend कर दिया गया है, लगातार किया है, ultimatum दिये गया है लेकिन इस बारी अगर इन्होंने नहीं डिकलर किया, तो there are high chance कि इनकी salary रोग दी जाएगी अब यह जैसे आप देख सकते हो, government ने कहा है कि ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं अब opposition इस पे बोल रहे है, भई आपको करना था, तो 2017 में क्यों नहीं लेकर आए, अभी क्यों लेकर के आए obviously कुछ नहीं कुछ तो हर जगे से बात आती रहती है लेकिन अगर आजसे भी इसको सही तरीके से consider किया जाए, अभी भी लोग इसको लेकर के बिल्कुल जागरुक हो जाएं हर एक राजे में ऐसी चीजें करने लगी जाएं, तो शायद धीरे धीरे इस तरीके की जो वारदात है या जो ब्राइब लिया चाहता है दूसरों की position को खतम करके कोई जो नहीं भी resolving होता उसे भी बड़े बड़े पत पर पहुंचा देते हैं तो जाने कितने लोग होते हैं जो शायद काबिल हैं पर सिर्फ पैसों की कमी से या किसी और करप्शन की वज़े से अपने जीवन को या अपने परिवार की जीवन को नहीं बदल पा रहे है लेट उस होप कि इससे कुछ पॉजिटिव चेंज नजर राए हमें हमारे समाज में आप लोग मुझे ये बताइएगा कि यूपी अंगर वर्ल्शेब रीडिंग सेंटर बन रहा है या नहीं बन रहा है और अगर ऐसा कुछ सेंटर बन रहा है तो कहां पर बन रहा है अगर आप डिस्कस करना चाहते हो डेली वेस इस पर तो मेरी करेंट अफेर्स की क्लास में आप उनसे जड़ सकते हो सुबिच 6.45 बैंकिंग वाला यूट्यूब चैनल पर धन्यवाद फिर मिलते है अपनी अगली क्लास में